Hello friends, welcome to my channel. कल की वीडियो में मेरे से एक सवाल पूछा गया था कि दी dsssb ki taiyri आपने कहाँ से की थी, साथ ही साथ यूट्यूब मोनेटाइज कब होता है, क्या उसकी पॉलिसी रहती है, एक ये सवाल था। तीसरा सवाल ये था कि दी मैं बहुत ज़्यादा bore jo jati हूँ, लाइफ में कुछ इंटरेस्टिंग नहीं लगता है, तो मैं क्या करूँ। तो इन सभी सवालों के जवाब मैं आपको आज की वीडियो में देने वाली हूँ, तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक देखना। सबसे पहले बात करते हैं कि dsssb ki taiyri कैसे की थी मैंने, और मतलब मैंने क्या गलतियाँ की थी, और मैं बताऊंगी आपको कि वो गलतियाँ आपको क्या नहीं करनी है, क्या मैंने कोर्स परचेज़ किया था। इन सभी सवालों के जवाब मैं आपको देती हूँ। देखिए, सबसे पहले बात तो मैं आपको ये बताने वाली हूँ कि मेरे पास बी कॉम ऑनर्स रहा है जो मैंने दिल्ली यूनिवर्सिटी से की थी। एंड मुझे बाद में पता लगा था कि मैं टीजीटी के लिए कहीं पर भी एलिजिबल नहीं हूँ, के वी एस, एन वी एस कहीं पर भी नहीं। लेकिन जब मुझे ये पता लगा कि मैं दिल्ली में एलिजिबल, तो मैं बहुत ज़्यादा खुश थी क्योंकि मेरा होम टाउन भी वहीं है। तो मुझे लगा बस यहाँ जॉब लग गई तो सब कुछ अच्छा ही है। और बेसिकली यहाँ इंटरव्यू नहीं है, हालांकि नेगेटिव मार्किंग होती है dsssb में, पर ठीक है, मैं श्योर थी कि हाँ मैं कर लूँगी। Then उसके बाद सबसे पहले मैंने एन सी ई आर टी पढ़ी, तब मुझे लगा कि हाँ थोड़ा हो सकता है। फिर उसके बाद मैंने एक पेपर अटैम्प्ट करके देखा प्रीवियस ईयर का dsssb का, लेकिन वहाँ मुझे समझ में नहीं आया कि मतलब मुझसे पेपर नहीं हो रहा था। सीरियसली बता रही हूँ कि मेरे वहाँ बहुत ज़्यादा कम मार्क्स आए थे। फिर मैं सोचा शायद ऐसे काम नहीं चलेगा क्योंकि मेरे जो बेसिक्स हैं वो इतना स्ट्रॉन्ग नहीं है, क्योंकि मेरा जो बैकग्राउंड है वो बी कॉम ऑनर्स वाला है। तो मेरे को लगा कि मेरे को कोर्स परचेज़ कर लेना चाहिए। तो मैं आपको सच सच बता रही हूँ, मैंने कोर्स परचेज़ किया था। तो कोर्स परचेज़ करने के पीछे भी एक कहानी है। अध्ययन मंत्रा पे पहले सनी सर पढ़ाते थे, तो जब वहाँ पर मैं जनरल पेपर की तैयारी करती थी, उनसे हिस्ट्री पढ़ती थी, तो मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगता था क्योंकि वो कहानी की तरह हर चीज़ पढ़ाते थे। और अगर आप रिवीजन भी नहीं करते हैं ना तो आपको कहानी की तरह हर चीज़ याद रहती है। बस एक बार जब उन्होंने पढ़ा दिया, दोबारा से आप उसको कहानी की तरह ही माइंड में पढ़ लो तो आपको वो चीज़ याद रहेगी। तो उसके बाद जब उन्होंने अध्ययन मंत्रा छोड़ दिया था तो मैंने सोचा कि अब मैं किससे पढ़ूँगी भाई हिस्ट्री, क्योंकि ऐसा पीछे प्रीवियस ईयर्स में मैंने ये देखा था dsssb में कि मॉडर्न हिस्ट्री से बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे गए थे। तो मुझे लगा कि सबसे ज़्यादा मुझे फोकस भी वहीं करना चाहिए इस बार। तो उसके बाद मेरी एक फ्रेंड ने मुझे बताया कि सनी सर एग्जामपुर में चले गए हैं, वहाँ उन्होंने ज्वाइन कर लिया है और वहाँ का कोर्स भी सस्ता है, तो वहाँ का कोर्स परचेज़ कर लेते हैं। तो मैंने वहाँ का कोर्स परचेज़ कर लिया और सच बता रही हूँ बहुत अच्छी सेटिस्फेक्शन थी। कोर्स भी सस्ता था, मतलब फिफ्टीन हंड्रेड में मैंने वो कोर्स परचेज़ किया था जिसमें जनरल पेपर और सब्जेक्ट दोनों ही थे। मैं यहाँ पे कोई भी प्रमोशन नहीं कर रही हूँ किसी के कोर्स का, बस अपना जो एक्सपीरियंस है वो आपके साथ शेयर कर रही हूँ। और सच बता रही हूँ, जैसा जैसा सन्नी सर ने बताया था ना पेपर वैसा वैसा ही आया था। उन्होंने बोला था कि जनरल पेपर पे फोकस नहीं करना है, सबसे ज़्यादा जो फोकस करना है वो सब्जेक्ट पेपर पे करना है। जनरल में जितने मार्क्स आपके आएंगे उतने ही मार्क्स सभी के आएंगे, लेकिन सब्जेक्ट निकालना सबसे ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। और जिसे सब्जेक्ट में मार्क्स खींच लिए ना वो पेपर आसानी से निकाल लेता है। और बिल्कुल वैसा ही हुआ क्योंकि मैं एक्सपीरियंस कर चुकी हूँ ये चीज़। दूसरी बात, उन्होंने ये भी बोला था कि मॉडर्न हिस्ट्री से सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे जाएंगे रशियन फ्रेंच रेवोल्यूशन से, और वैसा ही एग्जाम में देखने को मिला। मुझे जहाँ तक याद है तीस से पैंतीस क्वेश्चंस मैंने वहीं से देखे थे। बाकी इकोनॉमिक्स से बहुत ही कम पोर्शन पूछा गया था, साथ ही साथ ज्योग्राफी भी बहुत कम थी। मतलब बेसिकली जो मॉडर्न हिस्ट्री थी वो सबसे ज़्यादा थी। बीस नंबर की वहाँ पर पैडागॉजी थी, और पैडागॉजी मैं कहूँगी ठीक ठीक थी, ना ज़्यादा टफ थी ना ज़्यादा हार्ड थी, मॉडरेट थी। मतलब जैसे जैसे उन्होंने पेपर बताया था वैसे वैसे पेपर आया था। और पढ़ाने का तरीका तो मैं आपको बता ही चुकी हूँ कि कैसा था, मतलब बेस्ट से भी बेस्ट था। और वो इतने ज़्यादा एक्सपीरियंस्ड हैं कि बस मतलब मैंने आँख बंद कर कर भरोसा कर लिया था। हालांकि लास्ट में जब मेरी तबीयत ख़राब हो गई थी, मैं रिवीजन नहीं कर पाई थी, कुछ इस वजह से मेरा पेपर रह गया। साथ ही साथ मेरा बैकग्राउंड नहीं है तो मुझे कुछ क्वेश्चंस में गड़बड़ हो गई थी, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि एग्जैक्टली क्वेश्चन क्या पूछना चाह रहा है, इस वजह से रह गया। अदरवाइज़ मैंने जनरल पेपर मैंने आपको बताया था कि मेरे सिक्सटी फाइव प्लस मार्क्स थे वहाँ पर, तो बस मेरी जो कमी थी वो सब्जेक्ट वाले में रह गई थी, जो इस बार मैं नहीं करने वाली हूँ। वहीं पर मेरा बेसिकली मेन फोकस रहने वाला है। तो देखिए कोई प्रमोशन नहीं है, अगर आपको कोर्स परचेज़ करना है तो सनी सर चाहे एग्जामपुर में है, वैसे तो मुझे यही पता है कि अभी वो एग्जामपुर में है, लेकिन कहीं और भी चले गए हैं, तो मैं वहीं से कोर्स परचेज़ करने वाली हूँ। कोर्स वैसे मैं परचेज़ करूँगी, लेकिन मैं सिर्फ सब्जेक्ट वाला पेपर ही का ही कोर्स परचेज़ करूँगी, जनरल पेपर का नहीं करने वाली हूँ। सब्जेक्ट का मैं इसलिए करूँगी, हालांकि मेरे पास सारे नोट्स रेडी हैं, कभी फुर्सत में मैं आपको सारे नोट्स दिखाऊँगी, पर मैं कोर्स इसलिए परचेज़ करूँगी कि मुझे फिर से उनसे गाइडेंस मिल सके कि इस बार पेपर का पैटर्न क्या होने वाला है। सच में वो बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंसड हैं, उनको पूरा तरीके से आइडिया रहता है कि पेपर का पैटर्न इस बार क्या रहने वाला है, किस तरीके से क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। बस यही रीज़न रहेगा कोर्स परचेज़ करने का, अदरवाइज़ मेरे पास मेरे पास सारे नोट्स हैं। और जैसे कि मैंने आपकी हेल्प की कि किस तरीके से हमें नोट्स बनाने हैं, कहाँ से कौन सा टॉपिक पढ़ना है, dsssb ki लिए मैं आपकी हेल्प करूँगी, बिल्कुल करूँगी। तो ये थी एक छोटी सी स्टोरी कि मैंने dsssb ki taiyri kaha se ki thi और कैसे की थी। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो अगर आपको कोर्स परचेज़ करना है तो एग्जामपुर का ही करना। मैं अभी थोड़ा वेट कर रही हूँ, मैं सोच रही हूँ वैकेंसी आ जाए मई के अंदर ही, उसके बाद ही कोर्स परचेज़ करूँगी, तब तक कोर्स परचेज़ नहीं कर रही हूँ। जहाँ तक मुझे आइडिया है एग्जामपुर ने कोर्स तो लॉन्च कर ही दिया है, अगर आपको ख़रीदना है और अभी से तैयारी करनी है तो कर लीजिए। मैं तो अभी अपने जो नोट्स हैं उन्हीं से पढ़ रही हूँ डेली। अब बात करते हैं यूट्यूब मोनेटाइजेशन के बारे में। देखिए यूट्यूब मोनेटाइजेशन दो तरीके से होता है। सबसे पहले वीडियोस जो आप अभी मेरी देख रहे हैं, अगर आप इस पर वन थाउजेंड सब्सक्राइबर साथ ही साथ फोर थाउजेंड आवर्स का वॉच टाइम अगर कंप्लीट कर लेते हैं तो आपका चैनल मोनेटाइज कर दिया जाता है। लेकिन ये दिखने में आसान लगता है, इतना आसान होता नहीं है। मतलब फोर थाउजेंड आवर्स का वो जो वॉच टाइम कंप्लीट करने में काफ़ी टाइम लगता है। जैसा कि आप देख सकते हैं कि मैं दिसंबर से वीडियोस बना रही हूँ और अभी जाकर मतलब कल परसों में ही मेरा चैनल मोनेटाइज हुआ है, क्योंकि तभी मेरे फोर थाउजेंड आवर्स जो का वॉच टाइम है वो कंप्लीट हुआ था। हालांकि होने वालों का एक दिन में भी हो जाता है, अगर आपकी वीडियो कोई वायरल हो जाती है, लोग आपको बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं, उसके अकॉर्डिंग रहता है। बट कुछ चीज़ें रहती हैं जैसे कि आप बैकग्राउंड म्यूज़िक में कोई भी कॉपीराइट म्यूज़िक यूज़ नहीं कर सकते हैं और कोई भी ऐसा कंटेंट नहीं डाल सकते जो पहले से किसी ने डाल रखा है, मतलब किसी का भी कंटेंट कॉपी नहीं कर सकते, खुद का ओरिजिनल होना चाहिए। और सबसे जल्दी अगर आपको अपना चैनल मोनेटाइज कराना है बिना किसी दिक्कत की तो अपना फेस और अपना वॉइस होता है तो सबसे जल्दी मोनेटाइज हो जाता है। अब बात रही शॉर्ट्स चैनल की, देखिए शॉर्ट्स के मोनेटाइजेशन में हमें टेन मिलियन व्यूज़ चाहिए होते हैं विद इन नाइन्टी डेज़, तब जाके जो शॉर्ट्स हैं वो भी मोनेटाइज होते हैं। उसमें भी सेम यही है कि हम कंटेंट को रीयूज़ नहीं कर सकते हैं, किसी और का कंटेंट कॉपी नहीं कर सकते, खुद का कंटेंट होना चाहिए। बैकग्राउंड में ऐसा कोई म्यूज़िक नहीं यूज़ कर सकते जिसका ऑलरेडी पहले से कॉपीराइट है या किसी और का म्यूज़िक है। अगर आपको इसके बारे में और जानकारी चाहिए कि हमें कौन सा किस तरीके से यूट्यूब चैनल बनाना चाहिए, कौन सा हम म्यूज़िक यूज़ कर सकते हैं, तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताइएगा। मैं एक स्पेशल नेक्स्ट वीडियो उसी के बारे में बनाऊंगी कि किस तरीके से हमें अपने यूट्यूब चैनल को मोनेटाइज़ कराना है, क्या कंटेंट क्रिएट करना है, कैसे अपनी वीडियो को वायरल करानी है।
वो मैं सारी बातें बताऊंगी जो आपको टेक्निकल गुरुज़ हैं रिलेटेड टू यूट्यूब पॉलिसीज़ वो भी आपको नहीं बताते हैं, क्योंकि मैंने खुद एक्सपीरियंस करके देखी है, तभी मैं आपको ये बताऊंगी और कुछ अच्छी अच्छी ट्रिक्स भी बताऊंगी। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो प्लीज़ कमेंट कर दीजिए। एंड दूसरी बात ये कि एक सवाल ये था कि हम bore हो जाते हैं, लाइफ में कुछ इंटरेस्टिंग नहीं लगता है, क्या करें। देखिए, जहाँ तक मुझे समझ में आ रहा है तो मेन बात यही है कि जब तक हमारे पास जॉब नहीं है ना तो बस हम ये लगता है मतलब कंपैरिजन करके कि दूसरा बंदा कमा रहा है, हम घर बैठे हैं। एक तो वैकेंसीज़ भी टाइम से नहीं आती है, आती हैं तो आप kvs का हाल देख सकते हैं, हम कितने मतलब बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेट हो चुके हैं कि कब आएगी। इवन जो अपनी इंटरव्यू की तैयारी में लगे हुए थे ना, वो भी ऐसा सोचते हैं पता नहीं अब सिलेक्शन होगा भी या नहीं होगा, रिज़ल्ट कब आएगा। सच में मतलब बहुत ज़्यादा मैं मानती हूँ कि bore हो जाते हैं। तो देखिए, अगर आप bore हो रहे हैं तो कुछ अच्छा सुनिए, अपनी पसंद की कोई मूवीज़ देख लीजिए जिससे आपको अच्छा फ़ील हो। और अगर मतलब अगर आप चाहते हैं तो मेरी तरह आप यूट्यूब चैनल खोल सकते हैं अपने इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग। आप किस किस टाइप के यूट्यूब चैनल खोल सकते हैं वो भी मैं आपको बता दूंगी। अगर आप चाहते हैं तो मुझे कमेंट करके बता दीजिए। लेकिन उसके लिए क्या होता है, देखिए यूट्यूब ना पेशेंस मांगता है। ऐसा नहीं है कि आपने पहली वीडियो डाली और वो वायरल हो जाए या उस पर इतने व्यू सब्सक्राइबर्स आ जाएं। पेशेंस हमें चाहिए। देखिए, वहाँ पर काम करते हुए आपको बोरियत हो सकती है, लेकिन हमें पेशेंस करने हैं। तो जब यूट्यूब से इनकम आएगी तो आपको ये तो नहीं लगेगा कि आप बेरोज़गार हैं, आप अपना इंटरेस्ट बना के रखेंगे। साथ में पढ़ते भी रहिए, आपका मन भी लगा रहेगा। मतलब मेरे साथ तो ऐसा था कि जब यूट्यूब पे व्यूज़ आते थे ना, मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगता था कि हाँ यार, मतलब अच्छा खासा यूट्यूब चल रहा है, लोग मुझे फॉलो कर रहे हैं। तो मेरा पढ़ाई में बहुत अच्छा मतलब ज़्यादा ही मन लगता था कि हाँ चलो अब दोनों चीज़ें चल रही हैं। फ्रेंड्स, अब वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो रही है तो बाकी की बातें हम अगली वीडियो में करेंगे। मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.